Now welcome class fifth student. Now today we are going to start chapter number four. School is a temple. School एक मंदिर है। कौन सा चैप्टर है ये? चैप्टर फोर्थ। और क्लास कौन सी है बेटा? क्लास फिफ्थ। स्टूडेंट्स एक क्लासरूम की बात कर रहे हैं, एक क्लासरूम का कन्वर्सेशन चल रहा है। Students are sitting. Raju the class monitor notice some bits of paper lying on the floor near Manjeet. सारी क्लास के स्टूडेंट जो है बैठे हुए हैं। राजू कौन है? क्लास का मॉनिटर है। उसने नोटिस किया कि मंजीत के पास ज़मीन पे कुछ पेपर जो है वो पड़े हुए हैं। मॉनिटर कौन होता है? The head boy of the class, जो हेड बॉय है वो। नोटिसेस मतलब उसने देखा। बिट्स ऑफ पेपर मतलब छोटे छोटे टुकड़े किसके? कागज़ के। फ्लोर मतलब ज़मीन। ठीक है, तो उसने देखा। Raju, Manjeet, who has thrown this bits of paper in the class? तो राजू मंजीत से पूछता है कि मंजीत, ये कागज़ के टुकड़े ज़मीन पर किसने फेंके हैं? Manjeet, I don't know Raju. Manjeet बोलता है राजू मुझे नहीं पता। Maybe some boy has thrown this scrap. तो मंजीत बोलता है क्या पता किसी दूसरे लड़के ने फेंक दिए हो। स्क्रैप्स मतलब भी क्या होता है? पीस ऑफ पेपर। तो मंजीत बोलता है मुझे नहीं पता, किसी दूसरे लड़के ने फेंक दिए। Raju, no you are telling a lie. तो राजू बोलता है नहीं मंजीत तुम झूठ बोल रहे हो। When I went out of the class you were writing on a paper. तो राजू बोलता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, जब मैं क्लास से बाहर गया था तो मैंने देखा था कि तुम पेपर पर कुछ लिख रहे थे। I am sure this are the bits of that same paper. और मैं श्योर हूँ, मैं यकीन से बोलता हूँ कि ये वही पेपर के कागज़ है जिन पे तुम लिख रहे थे। Manjeet, I didn't throw them here. Manjeet बोलता है लेकिन मैंने वो पेपर यहाँ पर नहीं फेंके। I threw them in the dustbin. मैंने उनको कहाँ फेंका था? डस्टबिन में फेंका था। Raju loudly, no no no, you threw them here, now clean the floor. तो राजू बोलता है नहीं नहीं, मुझे पता है कि तुमने ही फेंके हैं यहाँ पर और मैं नहीं जानता, तुम क्या करो, इस फ्लोर को, इस ज़मीन को साफ करो। Manjeet, when I didn't throw this bits of paper why should I clean them. तो मंजीत बोलता है कि जब मैंने ये पेपर ज़मीन पर फेंके ही नहीं है तो मैं इनको क्यों उठाऊं, मैं इनको क्यों साफ करूं। Both start quarrelling just then the class teacher enter. और फिर क्या होता है, इसी बात पे दोनों लड़ने लग जाते हैं और अचानक क्या होता है, उनकी क्लास टीचर जो है वो क्लास में एंटर करती है। Teacher, boys why are you making a noise. Teacher पूछती है लड़कों तुम इतना आवाज़ क्यों, इतना शोर क्यों मचा रहे हो।
Manjeet, sir Raju is blaming me. तो राजू, मंजीत बोलता है कि सर राजू मुझ पर क्या कर रहा है, ब्लेम कर रहा है। ब्लेम मतलब मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहा है। He says that I have thrown this pieces of paper here. Manjeet बोलता है कि सर राजू ये बोल रहा है कि ये कागज़ के जो टुकड़े हैं वो मैंने इस ज़मीन पर फेंके हैं। He is telling me to clean the floor also. और वो मुझे क्या कर रहा है, इस फ्लोर को साफ करने के लिए भी बोल रहा है। It's not my job. तो मंजीत बोलता है कि ये मेरी जॉब, मेरी ड्यूटी नहीं है। टीचर बोलता है boys at first be quiet and listen to me patiently. तो टीचर बोलते हैं लड़कों सबसे पहले तो तुम शांत हो जाओ और मेरी बात को ध्यान से सुनो। Tell me if your body become dirty who cleans it. तो सर बोलते हैं कि चला अच्छा मुझे एक चीज़ बताओ, अगर तुम्हारी बॉडी डर्टी हो जाती, डर्टी मतलब गंदी हो जाती, तो कौन उसको साफ करता है? All we do it our self sir. तो सर बच्चे बोलते हैं सारे कि हम खुद ही हमारी बॉडी को साफ करते हैं। Teacher, if your room is dirty is it only your mother duty to clean it. तो सर बोलते हैं कि अगर तुम्हारा रूम गंदा है तो क्या तुम्हारी मम्मी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उसको साफ करने की? Don't you clean your room, क्या तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं बनती है उसको साफ करने की? Raju, yes sir I clean my room myself. तो राजू बोलता है कि नहीं सर मेरा रूम तो मैं ही साफ करता हूँ क्योंकि उसमें मैं रहता हूँ। टीचर, गुड राजू। तो टीचर बोलता है good. Neha, sir I also sweep my room. तो नेहा बोलती है कि सर मैं भी अपने रूम का झाड़ू निकालती हूँ। I fetch water with my mother from a well. और मैं अपनी मम्मी के कुएँ से पानी लाने में भी हेल्प करती हूँ। I help in the kitchen also. तो नेहा बोलती कि नहीं सर मैं तो अपनी मम्मी की किचन में भी हेल्प करती हूँ। Bittu, sir I also help my father at our shop. और बिट्टू बोलता है कि सर मैं भी अपने फादर की शॉप पे उनकी काम में हेल्प करवाता हूँ। Teacher, very good my children. Teacher बोलते हैं very good children, we work at home our self and help our family members. तो सर बोलते हैं कि हम सब भी घर पे क्या करते हैं, अपना अपना काम करते हैं और अपने फैमिली मेम्बर्स की भी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। There we don't think whether our household activities our jobs or not. और वहाँ पर हम ये नहीं सोचते हैं कि जो घर की जिम्मेदारी है, घर के काम की, वो किसकी है, हमारी है या फिर किसी और की है। In the same manner our school is also like home. इसीलिए घर की तरह हमारा स्कूल भी क्या है, हमारा घर है। We live here together and study in a friendly atmosphere. और यहाँ पर भी हम सब क्या रहते हैं, साथ में रहते हैं और एक फ्रेंडली एटमोसफियर में रहते हैं जहाँ पर without any problem. Shouldn't you we think of its cleanliness also. तो क्या हम इसकी सफाई के बारे में, इसकी क्लीनलीनेस के बारे में नहीं सोच सकते हैं? If we make it dirty who will clean it. अगर हम इसको गंदा करेंगे तो इसको कौन साफ करेगा? I think we should do it our self. और अगर हम गंदा इसको करेंगे तो हमारी जिम्मेदारी होगी, हमारी ड्यूटी होगी कि हम क्या करें, हमारी क्लास को साफ करें।
फिर राजू बोलता है I will remove all the cobwebs on the wall using a stool. तो राजू बोलता है ठीक है सर, अब मैं क्या करता हूँ, जितने भी कॉबवेब मतलब जो मकड़ी के जाले हैं दीवार पे, उन सबको क्या करता हूँ मैं स्टूल लेकर साफ करता हूँ। I will clean my school, मैं अपना स्कूल क्या करूँगा, साफ करूँगा। नेहा बोलती है I will sweep the floor, मैं क्या करूँगी, झाड़ू से फ्लोर को साफ करूँगी। And wipe the door using a broom and I will clean my room, और मैं क्या करूँगी, रूम को भी साफ करूँगी और मैं झाड़ू पोछा करके पूरी क्लास को भी साफ करूँगी। Next all we will grow flower plants with teachers and ant, school is our temple, knowledge is a temple. और सब बच्चे मिलके बोलते कि हम क्या करेंगे, हमारे स्कूल में फ्लावर्स वगैरह भी उगाएंगे। स्कूल हमारा क्या है, Temple है, मंदिर है, और नॉलेज क्या है, स्कूल जो है वो हमारा क्या है, Temple है, और जो नॉलेज है वो क्या है, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। फिर टीचर बोलते हैं you are all right, तुम सब सही हो, let's make our school bright. हमें क्या करना चाहिए, मिलके हमारे स्कूल को ब्राइट मतलब शाइनिंग अच्छा बनाना चाहिए। If you are dutiful Bharat will be beautiful. अगर हम ड्यूटीफुल रहेंगे तो हमारा भारत कैसा रहेगा, ब्यूटीफुल रहेगा। ब्यूटीफुल मतलब वेरी गुड, मतलब दिखने में जो क्या हो बहुत सुंदर हो। तो इस चैप्टर में आपको क्या बताया था, स्कूल के बारे में बताया था कि स्कूल क्या है, एक Temple है, इसीलिए इसको क्लीन करना और इसकी साफ सफाई करना किसकी ड्यूटी है, हम लोगों की ड्यूटी है। Next come to work. Activity one, question number A, choose the correct alternative, इसको आपको बुक में ही करना है। क्वेश्चन नंबर बी, ट्रू और फॉल्स, इसको भी आपको बुक में ही करना है। Question number C, answer the following question, इसको आपको क्या करना है, कॉपी में करने हैं। फिर activity two, question number A, इसको आपको बुक में ही करना है, लेकिन इसके आंसर्स आपको सेल्फ लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर बी भी आपको क्या करना है, बुक में करना है, लेकिन इसके आंसर आपको खुद को सर्च करने हैं। क्वेश्चन नंबर सी भी आपको क्या करना है, बुक में ही करना है, इसके आंसर सेल्फ करने हैं। एक्टिविटी फोर्थ, इसका भी क्वेश्चन है, इसके आंसर बुक में लिखने हैं, आपको इसको खुद को करने हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी थर्ड का ही नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको ही करना है। एक्टिविटी फोर्थ में भी क्या करना है, आपको खुद को ही इसके आंसर जो है वो करने हैं और इसको बुक में ही करना है। फिर आ जाता है एक्टिविटी फाइव। एक्टिविटी फाइव वाला जो क्वेश्चन है इसको आपको कॉपी में करना है, जिसमें आपको क्या करना है, स्वच्छ भारत अभियान के बारे में सुना है, आपको उसके बारे में बताना है, डिस्कस करना है कि वो कब लॉन्च हुआ था। तो इसका जो पूरा आंसर है, क्वेश्चन प्लस आंसर, ये दोनों आपको कॉपी में करने हैं, ठीक है। तो ये प्लीज़ आप कॉपी में कंप्लीट कर लीजिएगा सारा वर्क। ये था आपका chapter number four, school is a temple. Okay, thank you बेटा।